हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Savi's Kitchen में। आज हम बनाएंगे मक्की की रोटी का बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी पराठा। खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है कि आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें इस तरह से एक बड़ा बर्तन लेना है और डेढ़ कटोरी मैंने यहाँ पर मक्की का आटा लिया है। तो जितना आपको बनाना हो उसी हिसाब से आप यहाँ पर आटे की क्वांटिटी ले सकते हैं। तो नाप करके मैंने यहाँ पर डेढ़ कटोरी आटा लिया है। अब हमें यहाँ पर ऐड करनी है प्याज। तो प्याज को मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। दो मीडियम साइज़ की मैंने यहाँ पर प्याज ली है, एक कद्दूकस की हुई गाजर ली है। और अब हमें यहाँ पर ऐड करना है चकुंदर। चकुंदर को भी मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। तो एक चकुंदर लिया है मैंने यहाँ पर। चार से पाँच बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देनी है और एक इंच हमें यहाँ पर लेना है अदरक का टुकड़ा। अदरक के टुकड़े को भी मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। बारीक कटा हुआ लहसुन लेंगे, चार से पाँच कलियाँ हमें यहाँ पर लहसुन की लेनी है। सारी सब्जियों को डाल देना है। अब हमें यहाँ पर मसाले ऐड करने हैं। आप चाहें तो यहाँ पर मूली को भी घिसकर डाल सकते हैं। तो आधी छोटी चम्मच हमें यहाँ पर डालना है लाल मिर्ची पाउडर, डेढ़ चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है नमक। नमक आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। अब हमें आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालना है और आधी छोटी चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे गरम मसाला और बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे और सभी को डाल करके अच्छे से हमें यहाँ पर इसको मिक्स कर देना है। सारे मसालों को हमें आटे के अंदर अच्छे से मिक्स कर देना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हमें यहाँ पर इसका एक डो लगा करके तैयार कर लेना है। तो डो हमें यहाँ पर ज़्यादा सख्त नहीं लगाना है, बिल्कुल सॉफ्ट सा डो हमें यहाँ पर लगा करके तैयार कर लेना है। बहुत ही हेल्दी हमारा ये नाश्ता बन करके तैयार होगा। आप इन सर्दियों में इसे ज़रूर से बना करके खाएं। बच्चे हों बड़े हों सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही टेस्टी हमारे ये पराठे बन करके तैयार होंगे। सर्दियों में इतनी सारी सब्जियां आई रहती हैं बिल्कुल ताज़ी ताज़ी, तो आप इन सर्दियों में इस तरह से इस पराठे को ज़रूर से बना करके खाएं। टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी हमारे ये पराठे बन करके तैयार होते हैं। और बच्चे जो हैं मक्की की रोटी खाना पसंद नहीं करते हैं, तो आप उन्हें इस तरह से खिला सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी हमारा ये नाश्ता बन करके तैयार होता है और बच्चे भी इसे बहुत ही शौक़ से खाना पसंद करेंगे। तो बस इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हमें यहाँ पर इसका एक सॉफ्ट सा डो लगा करके तैयार कर लेना है। अब हमें इसको रख देना है रेस्ट के लिए पाँच मिनट के लिए। तो इसको ढक करके रख देंगे। तो पाँच मिनट हो चुकी है फ्रेंड्स, तो देख लेते हैं हमारे आटे को। तो आटा बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट तैयार हो चुका है। एक बार और हमें यहाँ पर इस तरह से इसको मैश कर लेना है।
मैश करने के बाद अब हमें यहाँ पर इसकी लोइयाँ तोड़ लेनी है। तो यहाँ पर हम इस तरह से छोटी छोटी इसकी मीडियम साइज़ की लोइयाँ तोड़ लेंगे। जैसा हम रोटी के लिए लोई लेते हैं, सेम उसी तरह की हमें यहाँ पर लोई बना करके तैयार कर लेनी है। अब हमें यहाँ पर लेना है चकला और थोड़ा सा हमें यहाँ पर ले लेना है मक्की का सूखा आटा। और लोई को हमें आटे के अंदर इस तरह से अच्छे से कोट कर लेना है और कोट करने के बाद हमें यहाँ पर इसको बेलना है। बिल्कुल भी नहीं फटेगा, बहुत ही आसानी से बेल करके तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से हमें हल्के हल्के हाथों से इसको बेल करके तैयार कर लेना है। अगर आप चाहते हैं यहाँ पर कि बिल्कुल गोल गोल शेप में आपकी रोटी बने या फिर आपका पराठा बने तो इसके लिए हमें यहाँ पर कोई भी इस तरह का बर्तन लेना है जिसकी इस तरह से गोल शेप हो और इसकी हमें यहाँ पर कटिंग कर लेनी है। इससे जो है हमारा पराठा बिल्कुल गोल शेप में बन करके तैयार होगा। वैसे नॉर्मली भी ये पराठा हमारा बिल्कुल गोल ही बन करके तैयार होता है। तो यहाँ पर मैं इस तरह से एक कटोरा ले रही हूँ। आपके पास जो भी बर्तन हो उससे आप यहाँ पर इसकी कटिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें कटोरे को रोटी के ऊपर रखना है और हल्का सा इसको दबाना है। बहुत ही आसानी से जो है इसकी कटिंग हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से हमें इसकी कटिंग कर लेनी है और इस साइड का जो है हिस्सा इसको हमें हटा देना है। बाकी की जो लोइयाँ हम बनाएंगे उसमें हमें इसको मिला देना है। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल आसानी से जो है ये बन करके तैयार हो जाता है और बिल्कुल गोल शेप आई है और देखने में भी कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। आप चाहें तो ऐसे बना सकते हैं और आप चाहें तो इसको नॉर्मली भी बना सकते हैं। तो अब हमें यहाँ पर इसको सेक लेना है। तो इसको सेकने के लिए हमें यहाँ पर गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। लो टू मीडियम गैस की फ्लेम पर हमें इसको सेक लेना है। तो अब हमें यहाँ पर लगा देना है घी या फिर ऑयल, जिसमें भी आपको पसंद हो वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको देसी घी में बना करके तैयार कर रही हूँ। देसी घी में इस पराठे का स्वाद जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल में भी इसको बना सकते हैं। तो इस तरह से दोनों तरफ से हमें इसमें अच्छे से घी लगा देना है और दोनों तरफ से इसको अच्छे से क्रिस्पी होने तक हमें सेक लेना है। तो इसको सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में ही हमारा जो पराठा है अच्छे से सिक करके तैयार हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल अच्छे से पराठा सिक करके तैयार हो चुका है। तो इसी तरह से बाकी के सभी पराठों को हमें बना करके तैयार कर लेना है। तो चलिए इसी तरह से हमें इस पर भी घी लगा करके तैयार कर लेना है दोनों तरफ से अच्छे से, और इसको भी हमें क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ से पराठा अच्छे से सिक करके तैयार हो चुका है और इसी तरह से मैंने यहाँ पर बाकी के सभी पराठों को सेक करके तैयार कर लिया है। तो इस तरह से आप ज़रूर से बना करके खाएं, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और बहुत ही हेल्दी हमारे पराठे बन करके तैयार होंगे। सुबह का नाश्ता हो या फिर शाम का हो, आप जब मर्ज़ी से बना करके खा सकते हैं। तो यहाँ पर इस पराठे को हम हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व करेंगे।
तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल परफेक्ट हमारे पराठे बन कर के तैयार हुए हैं, बिल्कुल भी नहीं फटे हैं और बहुत ही क्रिस्पी बन कर के तैयार हुए हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको याद दिला देती हूँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो अपने सभी दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। एक लाइक का बटन आपसे ज़रूर प्रेस करें और अपना प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।